हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Filmy Deck पे। आज मैं आपसे किसी मूवी या किसी वेब सीरीज़ के बारे में बात करने नहीं आई हूँ। जी हाँ, आज मैं आपसे बात करने आई हूँ tik tok के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता चल गया होगा कि कल इंडियन गवर्नमेंट्स ने 59 chinese app को बैन कर दिया है। अब बहुत से लोगों के माइंड में ये चल रहा है, सवाल चल रहे हैं कि आखिर इंडियन गवर्नमेंट्स ने इन ऐप्स को बैन क्यों किया है और ख़ासकर tik tok को। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि इंडियन गवर्नमेंट्स ने ऐसा क्यों किया है, लेकिन जानने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बात करते हैं कि इसका मेन रीज़न क्या है और इस गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया है। देखिए, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जो अभी कुछ टाइम पहले बॉर्डर पे हमला हुआ था, शायद इसकी वजह से गवर्नमेंट ने ये कदम उठाया है। तो ऐसा नहीं है। इंडियन गवर्नमेंट्स का मानना है कि जितने भी chinese app हम यूज़ करते हैं जो हमारे फ़ोन में हैं, उसके थ्रू यहाँ की इन्फॉर्मेशन जो है वो चीन में पहुँचती है और जो डेटा होता है वो हैक किया जाता है। जो सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से वो चीन गवर्नमेंट को दे दी जाती है। इसी के चलते गवर्नमेंट ने ये फैसला लिया है और जितने भी चीन chinese app हैं उन्हें बैन कर दिया गया है। जैसे ही tik tok को इस बात की खबर मिली, उसने इंस्टा पे एक पोस्ट किया है और उसने बोला है कि हम ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हैं और हम कोई भी यहाँ का डेटा हैक नहीं कर रहे हैं। आप चाहें तो आप कुछ भी कर लीजिए, कैसे भी पता कर लीजिए, बट आप tik tok को यहाँ पे बंद मत करिए। देखिए दोस्तों, इंडिया में tik tok सबसे ज़्यादा चलाया जा रहा है, यहाँ से इस कंपनी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। तो कंपनी नहीं चाहती है कि tik tok यहाँ पे बंद किया जाए। इसके लिए हो सकता है वो कुछ पॉलिसी में चेंजेस करे या हो सकता है वो क्या करती है ये तो आगे जाके पता चलेगा। फ़िलहाल के लिए तो ये tik tok ban कर दिया गया है, इसे गूगल प्ले स्टोर से भी हटा दिया गया है और एप्पल से भी हटा दिया गया है। बट अभी तक ये बात प्रूफ नहीं हुई है कि chinese app के थ्रू यहाँ की इन्फॉर्मेशन वहाँ जाती है या फिर वो यहाँ का डेटा हैक करते हैं। तो अगर सुप्रीम कोर्ट में ये चीज़ प्रूफ हो जाती है कि वो हमारा डेटा हैक नहीं करते हैं, तो अगर ये चीज़ प्रूफ होती है तो हो सकता है tik tok वापस आ जाए, लेकिन फ़िलहाल तो ऐसा नहीं लग रहा है। आगे का क्या होता है वो फिर आगे जाके पता चलेगा। इंडिया tik tok के लिए एक बड़ी मार्केट है और कंपनी नहीं चाहती है कि tik tok को यहाँ से बैन किया जाए। इसके लिए हो सकता है कि वो आगे अपनी कोई पॉलिसी लाए या फिर अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस करे, लेकिन इन सब से भी कुछ नहीं होगा। अगर सुप्रीम कोर्ट में ये बात प्रूफ हो गई कि ये हमारा डेटा एक्सेस करते हैं तो ये कभी भी वापस नहीं आएगा। और अगर tik tok ने सुप्रीम कोर्ट में ये प्रूफ कर दिया कि हाँ वो यहाँ से कोई भी डेटा हैक नहीं करते हैं, तो हो सकता है कि ये वापस आ जाए।
अब जितने भी टिकटॉक यूज़र्स हैं उनके माइंड में टेंशन चल रही है कि हमने जितने भी वीडियोस डाले थे टिकटॉक पे वो सारे क्या होंगे, वो कहाँ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपने जो भी वीडियो डाले थे वो आपके वीडियो कहीं नहीं जाएंगे, आपके वीडियो के टिकटॉक आईडी में ही रहेंगे। बस टिकटॉक को प्ले स्टोर से डिलीट कर दिया गया है, जहां से न्यू यूज़र्स उसे इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। तो इन फ्यूचर अगर टिकटॉक वापस आता है तो आपके वीडियोस आपके टिकटॉक आईडी पे ही रहेंगे। फ्रेंड्स, आपको हमारी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए मैं चलती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.